आदी शंकरा चार्य 509 से 427 इसा पूर्व के बीच में उपनेत्र का उपयोग किया है जो की आवर्थन प्रभाव को प्राप्त करने के लिए उपयोग किये जाने वाले चश्मे थे। उपरोगत पाठ में उपनेत्र का संदर्भ यह स्पष्ट करता है कि किसी प्रकार के आवर्थन लेंस या चश्मे का उपयोग किया गया था। British East India Company के एजेंटों को कुछ लेखकों द्वारा भारत में चश्मा पेश करने का गलत श्रेय दिया गया है। एक अंग्रेजी फर्म केरिच बारकर और मिटफोर्ड के 22 सितंबर 1616 CE के एक पत्र में राजपूत नामें अंग्रेजी चश्मे की धीमी बिकरी का संदर्भ है जो उत्तर भारत में राजस्थान का अधुनिक नाम है। हिंदू साहित्य में चश्मे का उलेख इससे बहुत पहले मिलता है और कुछ मुगल लगुचित्रों में भी चश्मे का चित्रन किया गया है। और अन्य एतिहासिक सभी तथ्य बताते हैं कि चश्मे का आविश्कार भारत में हिंदू ने किया था। लेंस का उपयोग अर्बों के माध्यम से यूरोप तक पहुँचा जैसा की हिंदू गनित और प्राचीन भारती सर्जल सुश्रुत के नेत्र संबंधी कारियों ने किया था जिन्होंने पहली मोतिया बिंद सर्जरी की थी। उपलोग का नागो लक या चश्मा गोल या संस्कृत में उपनेत्र नामक चश्मे का उपयोग ना केवल उच्च वर्गों के बीच बलकी मध्यम वर्गो द्वारा भी किया जाता था। चश्मे का एक संधर्व लगभग 1576 इस्वी में अहमदाबाद के एक जेन कवी सोम विमला सुरी द्वारा रचित एक गुजराती कविता कैसिम सब्दा सार्थी स्वादयया में पाया जाना है। यहां इस्तिमाल किया गया शब्द चसीमा या चस्मा है जो फारसी शब्द चश्म का बराबर है जिसका अर्थ है आंख। तरह से लक्षित होता है तो नेत्र लेंज का कोई दोश प्रभावी नहीं होगा। आधी के छात्रों को कांच बनाना सिखाया जैसा की वाइदिक पुस्तक शत्पथ ब्रामहन में बताया गया है। शत्पथ ब्रामहन को शुक्ल यजुर्वेद की टिपनी के रूप में कम से कम 3000 इसा पूर्वया उससे भी पहले लिखा गया था। अधित चानकारी के लिए विवरण में लिंक पर क्लिक करें। झाल